नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो से कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन आपको रेलवे एग्जाम में जरूर मिलेंगे। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं वन लाइनर Current affairs के क्वेश्चंस करवाऊंगा जो कि दो से तीन दिन का Current affairs क्वेश्चन कंप्लीट करेगा। इससे आपका railway NTPC, railway group D और जितने भी एफसीआई वगैरह और ssc cgl के एग्जाम है उन सभी में ये Current affairs का क्वेश्चन काम आ जाएगा। साथ ही साथ में दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं जो कोई क्वेश्चन आंसर में नहीं इंक्लूड हो पाते हैं उनको भी मैं यहाँ पर करा पाऊंगा। तो यहाँ पर आज का सबसे पहला देखो पॉइंट क्या बना है, एनटीपीसी कहाँ पर 25 मेगावाट का तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करेगा। तो यहाँ पर जो एनटीपीसी है ये जो 25 मेगावाट का तैरता हुआ संयंत्र है ये विशाखापत्तनम में स्टार्ट करेगा। ठीक है, वैसे तो ये क्वेश्चन ना बनता इंपॉर्टेंट, लेकिन चूंकि यहाँ पर ये तैरता हुआ सोलर सौर ऊर्जा संयंत्र है इस वजह से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, एक क्वेश्चन इसमें यह भी बन सकता है कि एनटीपीसी विशाखापत्तनम में तैरता हुआ जो सौर सौर ऊर्जा संयंत्र बना रहा है वो कितने मेगावाट का है, तो आंसर क्लिक करोगे 25 मेगावाट का। हर तरीके से क्वेश्चन को आप करोगे। विजया बैंक और देना बैंक की सभी शाखाएं 1 अप्रैल 2019 से किस बैंक की शाखाओं में कार्य करेंगी? तो विजया बैंक और देना बैंक दोनों को मर्ज करके बना दिया गया है बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ में, यानी कि विजया बैंक और देना बैंक को अब बैंक ऑफ बड़ौदा के नाम से जाना जाएगा। और ऐसा करने से बैंक ऑफ बड़ौदा इंडिया का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन जाएगा। आगे चलते हैं। हाल ही में किस खिलाड़ी ने बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जीत लिया है? तो यहाँ पर ये जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स है इसको जीता है लुइस हैमिल्टन ने, जो कि मर्सिडीज टीम के ड्राइवर हैं। तो लुइस हैमिल्टन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसको मोरक्को में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर शंभू एस कुमारन को कहाँ पर किया है? मोरक्को में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। आगे चलते हैं। इंडियन नेवी ने छठा स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित मालवाहक जहाज शामिल किया है, उसका नाम क्या है? तो यहाँ पर ये जो इंडियन नेवी ने छठा स्वदेशी रूप से डिजाइन किया हुआ मालवाहक जहाज शामिल किया है उसका नाम है L C U L fifty six, L C U L fifty six इसका नाम रखा गया है। आगे चलते हैं। भारत के किस राज्य में स्थित एशिया की सबसे बड़ी ट्यूलिप गार्डन जनता के लिए खोल दिया गया है? तो यहाँ पर ये जो ट्यूलिप गार्डन है जो कि एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है, ये इसको जनता के लिए खोला गया है। ये जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन देकर जम्मू कश्मीर पर सही टिक कर दोगे।
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है कि वह महिला अधिकारी जिन्हें हाल ही में स्लोवाकिया देश की पहली राष्ट्राध्यक्ष के रूप में चुना गया है, मतलब स्लोवाकिया की पहली महिला प्रेसिडेंट राष्ट्रपति कौन बनाई गई है? बहुत फेमस क्वेश्चन हो गया है ये। जुजाना कैपुतोवा नाम की एक महिला है जिनको स्लोवाकिया देश की प्रेसिडेंट बनाया गया है और ऐसा होने से वो पहली ऐसी महिला होंगी जो कि स्लोवाकिया देश की प्रेसिडेंट बनाई गई है। आगे चलते हैं। वह खिलाड़ी जिसने हाल ही में मियामी ओपन के फाइनल मुकाबले में जॉन इस्नर को हराकर खिताब जीता है, तो यहाँ पर मियामी ओपन जीतने वाले खिलाड़ी का नाम है रोजर फेडरर और जिन्होंने मियामी ओपन जीतकर 101वीं, अ, सिंगल्स जीत हासिल करी है। अगला क्वेश्चन है, वह अंतर्राष्ट्रीय संस्था जिसने हाल ही में mind the gap state of employment नामक एक रिपोर्ट जारी करी है, तो इस इंस्टीट्यूट का नाम है ऑक्सफैम। ऑक्सफैम नाम का एक इंस्टीट्यूट है जिसने mind the gap state of employment नाम की एक रिपोर्ट जारी करी है। अगला प्रश्न है, वह देश जिसने हाल ही में सुल्तान अजलान शाह हॉकी कप जीता है, 101% एग्जाम में पूछा जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण कोरिया। भारत को हराकर दक्षिण कोरिया ने सुल्तान अजलान शाह कप जीत लिया है। एक प्रश्न ये भी बनता है कि सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है, तो आंसर हो जाएगा ये हॉकी खेल से संबंधित है। दोस्तों ये जो मैं पूरा PDF आपको पढ़ा रहा हूँ ये भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सरकार की स्कूल शिक्षक का नाम बताइए जिन्हें हाल ही में मार्था फेलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, या फिर ऐसा पूछा जा सकता है कि मार्था फेलर पुरस्कार किसे दिया गया है, तो आंसर हो जाएगा मनु गुलाटी। मनु गुलाटी को मार्था फेलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान ने इन्हें हाल ही में अपना नया विदेश सचिव बनाया है, तो पाकिस्तान के जो नए विदेश सचिव बनाए गए हैं वो हैं सोहेल महमूद। अगला प्रश्न है, वह बैंक जिसे हाल ही में देना बैंक और विजया बैंक का विलय कर दिया गया है, तो आपको भी पता है, पहले भी करवा चुका हूँ, बैंक ऑफ बड़ौदा में दोनों को मर्ज कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, हादसे और आप हुदरी नामक आत्मकथा की लेखिका का नाम जिनका हाल ही में देहांत हो गया है या निधन हो गया है, तो यहाँ पर हादसे और आप, अ, हुदरी नामक जो आत्मकथा है उसकी लेखिका का नाम है रमणिका गुप्ता, जिनका हाल ही में देहांत हो गया है। अगला प्रश्न है, वह हवाई अड्डा जिसे स्काई ट्रैक्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों का खिताब दिया गया है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का। सिंगापुर का चांगी एयरपोर्ट जिसको स्काई ट्रैक्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने किस देश की यात्रा के क्रम में वहां के पाब्लो नेरुदा संग्रहालय की यात्रा की? तो यहाँ पर पाब्लो नेरुदा संग्रहालय जो है वो चिली देश में है। प्रेसिडेंट उसी की यात्रा पर थे देश की, तो वहाँ पर पाब्लो नेरुदा संग्रहालय की यात्रा भी की थी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने लोकसभा चुनाव के दौरान सभी मतदाता केंद्रों पर ब्रेल युक्त बैलेट पेपर उपलब्ध कराने की घोषणा करी है? तो ये सभी जो मतदान केंद्र हैं सभी पर ब्रेल युक्त जो पेपर वॉलेट मिलेगा ये मिलेगा मेघालय राज्य में। अच्छा क्वेश्चन है, एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना। तो मेघालय इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने किस देश के गैब्रियल रेने मोरेनो यूनिवर्सिटी में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो यहाँ पर गैब्रियल रेने मोरेनो यूनिवर्सिटी में जो महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण हुआ है ये हुआ है बोलीविया देश में। ऑप्शन देकर बोलीविया पर टिक कर देना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बोलीविया इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस चीज़ का? कि प्रेसिडेंट ने अभी हाल ही में मोरोने मोरेनो यूनिवर्सिटी में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया है। ये कौन से देश में किया है? बोलीविया देश में इसको किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मुंबई में जेजेर्गो सुनीली मये नामक किस प्रजाति की खोज की गई है? तो यहाँ पर देखो, ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको Current affairs में जो पाँच बजे वीडियो बनता है उसमें नहीं करा पाता हूँ, तो उसको यहाँ सब इंक्लूड कर दूंगा। तो यहाँ पर ये जो प्रजाति है ये क्या है? जंपिंग स्पाइडर। ये जंपिंग स्पाइडर की एक प्रजाति है जिसका नाम है जेजेर्गो। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, P S L V C forty five से भारत के अलावा कितने देशों के कितने उपग्रहों को प्रक्षेपित किया गया है? तो यहाँ पर देखो, कुल मिलाकर चार देशों के अट्ठाईस जो उपग्रह हैं उनको प्रक्षेपित किया गया है P S L V C forty five के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू कश्मीर में मैत्री पुल आम लोगों के लिए खोला गया है, यह पुल किस नदी पर स्थित है? तो यहाँ पर ये जो मैत्री पुल है ये जो आम लोगों के लिए खोला गया है ये सिंधु नदी पर स्थित है। सिंधु नदी देखकर इस पर टिक करके आंसर आगे बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ये तो था आ, पिछले दो दिनों का Current affairs का टॉप क्वेश्चंस, और इसी तरीके से वन लाइनर Current affairs आपको मिलते रहेंगे। प्यार दिखाने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर मिलना चाहिए, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से इसका PDF डाउनलोड कर सकते हो। आप हमारे Telegram Channel से भी इसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं।